पुणे की फेमस डिश है मैंगो मस्तानी। जिसने भी इसे टेस्ट किया होगा वो इसका स्वाद कभी भूल नहीं सकता। जितना इसका नाम अट्रैक्टिव है उतनी ही ये खाने में मस्त और बनाने में भी मस्त है, क्योंकि ये super easy and quick recipe है। आप अगर इसे एक बार खाएंगे तो हर बार आप यही डिश बनाएंगे। और आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं और आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही है तो ऐसी ही बहुत सारी इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं Pune special mango mastani.
Hello everyone, welcome to my channel Desi Food and Travel.
Pune की स्पेशल डिश मैंगो मस्तानी बनाने के लिए हमें चाहिए एक बाउल्स आम। मैंने लगभग दो आम को काट के इसे पीसेस कर लिए हैं। सबसे पहले कटे हुए आम को हम मिक्सर के जार में डाल देंगे। कटे हुए आम को हमें पीस के इसका पल्प बना लेना है। आप चाहो तो इसमें थोड़े से पानी का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा बिल्कुल नहीं डालना है। मिनिमम पानी का इस्तेमाल करते हुए हमने आम को फेंट लिया था, तो ये हमारा मैंगो पल्प बिल्कुल रेडी हो चुका है। साथ ही में हमें चाहिए यहाँ पे एक कप दूध, एकदम चिल्ड दूध का हम इस्तेमाल करेंगे। अब इस दूध को हम मिक्सर जार में ऐड कर देंगे। तो सारा दूध मैंने इसमें डाल दिया। अब हम इसमें ऐड करेंगे चार चम्मच चीनी। चीनी को आप अपने टेस्ट के अनुसार या आम हमारा जितना खट्टा है या मीठा है उसके अनुसार थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने लगभग चार चम्मच चीनी का इस्तेमाल किया है। तो सारी चीज़ों को हम मिक्सर के जार में अच्छी तरह से फेंट लेंगे। एक अच्छा सा स्मूथ पेस्ट हमें इसका बना लेना है। तो लगभग मैंगो की स्मूदी हमारी रेडी हो चुकी है। देखिए कितना बढ़िया सा कलर इसका दिख रहा है। अब इस स्टेज पे हमें इसमें ऐड करनी है आइसक्रीम। तो वनीला आइसक्रीम का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। आप मैंगो आइसक्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंगो मस्तानी वेनिला आइसक्रीम के साथ में बहुत टेस्टी लगती है। लगभग तीन से चार चम्मच वेनिला आइसक्रीम मैं इसमें ऐड कर दूंगी। आइसक्रीम को हमें पहले जब हम मैंगो को चीनी और दूध के साथ में फेंट लेंगे उसके बाद ही ऐड करना है। सारी चीज़ें हमें साथ में एक साथ नहीं फेंटनी है। आइसक्रीम डालने के बाद हम इसे एक बार फिर अच्छी तरह से फेंट लेंगे। लगभग एक से दो मिनट के लिए हम मिक्सर को चलाएंगे। मैंगो मस्तानी खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आपने अगर इसे ट्राई नहीं किया होगा तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाइए, आप इस रेसिपी के फ़ैन हो जाएंगे। आप इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर लीजिए। बस इसी तरह से हमें इसकी कंसिस्टेंसी चाहिए, ना ही ज़्यादा गाढ़ी और ना ही ज़्यादा पतली। मैंगो मस्तानी की ये हमारी स्मूदी तो रेडी हो चुकी है, लेकिन इसका असली टेस्ट तभी आएगा जब हम इसे प्रॉपर तरीके से सर्व करेंगे। गार्निशिंग करने के लिए हमें चाहिए कटी हुई बादाम, थोड़ी टूटी फूटी और थोड़े पिस्ता कटे हुए।
अब इसे सर्व करते वक्त सबसे पहले ग्लास में हम ऐड करेंगे मैंगो के कटे हुए कुछ पीसेस। लगभग एक से दो चम्मच मैंगो पीसेस आप इसमें ऐड कर दीजिए। इसके बाद हमें इसमें डालनी है वेनिला आइसक्रीम। आप यहाँ पे mango ice cream का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट मुझे इसका फ्लेवर वेनिला आइसक्रीम के साथ में बहुत पसंद है। अब हम इसमें ऐड करेंगे मैंगो स्मूदी। और ग्लास को फिल करते वक्त हमें ध्यान में रखना है कि ग्लास को हम ऊपर तक नहीं भरेंगे, थोड़ा सा ऊपर से हम खाली रखेंगे। तो दोनों ग्लासों को मैं इसी तरह से तैयार कर लूँगी। वाव, देखिए कितनी सुंदर लग रही है ये, और खाने में तो इसका टेस्ट लाजवाब है। अब इसके ऊपर हम फिर से डालेंगे वेनिला आइसक्रीम, इसीलिए हमने इसको फुल नहीं भरा था। तो दोनों ग्लासों में करीब दो दो चम्मच वेनिला आइसक्रीम मैं ऐड कर दूंगी। अब इसके ऊपर हम ऐड करेंगे कटे हुए मैंगो के पीसेस। लगभग एक चम्मच मैंगो पीसेस मैं हर ग्लास में ऐड कर दूंगी। अब गार्निशिंग के लिए हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा कटा हुआ पिस्ता। ये ख-, दिखने में भी बहुत सुंदर लगेगा और खाने में भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो दोनों ग्लासों पे थोड़ा-थोड़ा पिस्ता हम ऐड कर देंगे और थोड़ी कटी हुई बादाम भी हम इसमें ऐड कर देंगे। लास्ट में हम इस पे ऐड करेंगे कलरफुल टूटी फूटी। आपके पास में चेरी हो तो आप चेरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन टूटी फूटी खाने में आती है तो बहुत टेस्टी लगती है। तो ये Pune special mango mastani serve करने के लिए बिल्कुल रेडी है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे पूरा यकीन है कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसके नीचे लाइक का बटन ज़रूर दबाएं और ऐसी ही बहुत सारी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए।
तो मिलते हैं नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ। हंसते रहिए, हंसाते रहिए। आपका ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।